जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है पहला पतरस की पुस्तक, उसका तीसरा अध्याय और उसका दसवां वचन। वचन कहता है, क्योंकि जो जीवन की अभिलाषा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है, वो अपनी जीभ को दुष्टता की बातों से और अपने होठों को छल की बातें बोलने से रोके रहे। धन्यवाद पिता परमेश्वर। दोस्तों, Bible हमें बताती है कि परमेश्वर ने हमसे प्यार किया और अपनी ओर से उसने अपना हाथ बढ़ाया था कि हमसे मेल मिलाप कर ले, और उसने हमें शुद्ध किया, पवित्र किया। हम नहीं जानते थे कि हम पवित्र किए जा रहे हैं, लेकिन परमेश्वर की अद्भुत कृपा हुई कि उसने हमें शुद्ध किया, पापों से मुक्त किया, हमें उसने अपनी आत्मा दी और हमारी आत्मा को जिंदा किया, हमें उसने मन दिया, पत्थर का हृदय निकाल कर मांस का हृदय डाला, यानी कि सब कुछ परमेश्वर ने किया। जब सब कुछ परमेश्वर ने किया तो हम ये समझते हैं कि हमारी आगे आने वाली जो ज़िंदगी है, जो मसीह जीवन है, वो भी परमेश्वर चला रहा है और वो भी चलाएगा। इसलिए हमारे मुख से जो बातें निकल रही हैं वो परमेश्वर की ओर से निकल रही हैं। नहीं दोस्तों, हमें अपने मन को बदलना है। देखिए, आपका शरीर जो पापी था वो यीशु मसीह ने क्रूस पर उसको मार दिया है। आपका जो शरीर था पापी था वो निकल चुका है आपके शरीर से, आपके आपके नए शरीर से निकल चुका है। लेकिन आपका जो भौतिक मन है उसमें पाप की यादें हैं, उसमें पाप की यादें हैं और वो यादें आपको पाप की ओर खींचती हैं। लेकिन आप जब जान चुके हैं कि पाप क्या है, आप जान चुके हैं पवित्रता क्या है, आप जान चुके हैं परमेश्वर कौन है, आप जान चुके हैं शैतान कौन है, तो आपको अपने मन को लगाम लगानी है कि आप कौन सी बातों को अपने मन में रखें, कौन सी बातें अपनी जीभ से निकालें, कौन सी बातों के द्वारा आप अपने जीवन को चलाएं। अगर आपको जीवन की अभिलाषा चाहिए, अगर आप अच्छे दिन देखना चाहते हैं, तो आपको कार्य करना पड़ेगा, परमेश्वर के वचन के अनुसार चलना पड़ेगा। यस, परमेश्वर ने तो आपको दे दिया है, लेकिन आपको अगर आप गलत शब्दों का उपयोग करेंगे, अगर आप सही शब्दों का उपयोग नहीं करेंगे, तो शैतान आपके जीवन में काम करेगा। लेकिन क्योंकि नीति वचन 18 का 21 में साफ-साफ लिखा हुआ है कि जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होते हैं, जो उससे प्रेम रखते हैं वे उसका फल भोगेंगे। सुना दोस्तों आपने, अगर आप अपनी जीभ के वश में जो वचन है उनसे प्रेम करते हैं तो आप उसका फल भोगेंगे। अगर आप अपने मन पे कंट्रोल करते हैं तो आप उसका फल भोगेंगे। अगर आप उसके वचनों के अनुसार चलते हैं तो उसका फल भोगेंगे। हालेलुया। परमेश्वर ने तो सब कुछ दे दिया है। परमेश्वर ने आपके सामने एक अद्भुत आशीषित मेज सजा दी है। Praise the Lord. आपको क्या लेना है क्या नहीं लेना है ये आप पर डिपेंड करता है। इसलिए आपको अपने मन में संयम रखते हुए, धैर्य रखते हुए, कभी-कभी दोस्तों परमेश्वर आपको बनाना चाहता है, आपका स्वरूप आपको देना चाहता है। आप ये क्यों भूल जाते हैं? आप परमेश्वर के चरणों में हैं। आप क्यों भूल जाते हैं कि परमेश्वर आपके अंदर है और वो अपनी इच्छा के अनुसार, जब वो अपनी इच्छा के अनुसार आपके पापों को आपसे शुद्ध करना चाहता है और करता है, तो क्या वो आपको अपना नया रूप जो आप नहीं जानते, आप में कई कमियां हैं, हम में कई कमियां दोस्तों, हम अभी पूरी तरीके से सिद्ध नहीं हुए हैं, हम में कई कमियां हैं और वो कमियां क्या हैं वो जानता है कौन? परमेश्वर। इसलिए हम भला इसी में है कि हम अपने आप को उसके सामने समर्पित करते हैं और उससे कहें कि परमेश्वर मेरे अंदर जो भी कमियां हैं उसको निकाल, उसको निकाल दे पिता तू मेरे अंदर से, ताकि मैं तेरे योग्य होकर तेरे मन के मुताबिक अपने जीवन को चलाऊं। अपने मुताबिक नहीं, तेरे मन के मुताबिक। क्योंकि पहला कुरिन्थियन छह का उन्नीस कहता है कि हम परमेश्वर के मंदिर हैं, पवित्र आत्मा उसमें वास करता है, लेकिन हम अपने नहीं हैं। हमें अपने जीवन अपने लिए नहीं जीना है। इसलिए सोचिए दोस्तों, ये बहुत गहरी बात है कि हमें सोचना है कि हम इस संसार में तो हैं लेकिन परमेश्वर के हैं। परमेश्वर ने हमें उद्धार दिया, परमेश्वर ने हमें आशीष दिया, परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र के द्वारा हमें पूरी तरीके से अपनी धार्मिकता दी है और अपना वारिस बना लिया है। हम उत्तराधिकारी बन गए यीशु मसीह के, परमेश्वर की संतान हम हैं। लेकिन उस संतान के बनाए जाने के बाद अब हमें अपने पिता के अनुसार चलना है, हमें पिता की इच्छा के अनुसार चलना है। चाहे हमारे जीवन में, चाहे हमारे घर में, चाहे हमारी नौकरी में, चाहे हमारे धंधे में कोई भी विपदा आए, कैसी भी सिचुएशन आए, नहीं, आपको परमेश्वर के अनुसार ही चलना है। चाहे सुख हो परमेश्वर के अनुसार चलना है, दुख हो परमेश्वर के अनुसार चलना है, आप परीक्षा में हैं परमेश्वर के अनुसार चलना है, आप तंगी में हैं परमेश्वर के अनुसार चलना है, आप भूखे हैं परमेश्वर के अनुसार चलना है। तभी तो हम उसकी धार्मिकता को निभा पाएंगे मेरे दोस्त। अगर हम अपने अनुसार चलेंगे, अगर हम शैतान की भाषा बोलेंगे, और अगर हम शैतान के विचारों के अनुसार अपने जीवन को चलाएंगे, तो हम उसकी धार्मिकता को कैसे निभा पाएंगे? हालेलुया। कैसे यीशु मसीह ने यूहन्ना बपतिस्मा वाले से कहा था, जब यूहन्ना बपतिस्मा वाले ने कहा था कि अरे तू यहां पर है, तुझे तुझसे तो मुझे लेना चाहिए बपतिस्मा, लेकिन यीशु मसीह ने क्या कहा था कि अब उसकी धार्मिकता को हमें ऐसे ही निभाना है। हालेलुया। हम उसकी धार्मिकता को निभाने के लिए आए, इसलिए तो उसने हमें आज़ाद किया है हर चीज़ से, इसलिए तो उसने हमें बताया, उसने हमारी बुद्धि खोली है मेरे दोस्त। इसीलिए अपनी उस आशीष को जो परमेश्वर ने हमें दी है, हम उसको समझें और परमेश्वर के अनुसार अपने जीवन को बिताएं, जो आपसे बहुत प्यार करता है और जो आपको हर चीज़ देना चाहता है और आपको दे चुका है। इसलिए आप डरिए मत, परमेश्वर अद्भुत है। परमेश्वर को हम अगर अपने जीवन का अधिकार देंगे तो आप देखिएगा कि वो उस जीवन को ऐसा रूप देगा, वो उस जीवन में ऐसा सुख लेकर आएगा, वो जीवन में ऐसी शांति लेकर आएगा जो कभी मिटेगी नहीं, जो कभी टलेगा नहीं। वो सुख आपको देना चाहता है, इसलिए अपने आप को समर्पित करिए ब्रदर। प्लीज मेरी बहन, सुनिए उसके वचनों को और उसके अनुसार अपने जीवन को चलाइए। आइए हम प्रार्थना करते हैं। इस पवित्र सामर्थी नाम के तले हम आते हैं और इस सुबह हम आशा बांधते हैं कि परमेश्वर जो तू चाहेगा वो मेरे जीवन में हो। इसलिए आज से आज से पूरी तरीके से आगाह हो जाइए, अलर्ट हो जाइए कि हम जो काम करें परमेश्वर के अनुसार करें। अगर हमारे जीवन में परमेश्वर का वचन काम नहीं कर रहा है तो हम दुविधा में हैं, तो हम जोखिम में हैं, तो हम प्रॉब्लम में आ सकते हैं। इसलिए परमेश्वर का वचन हमारे जीवन में काम करे हर पल हर क्षण। धन्यवाद देते पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफाएं सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ, बुद्धि मांगता हूँ परमेश्वर, और तेरे वचन की समझ मांगता हूँ। जो ज्ञान तूने परमेश्वर इस Bible में दिया है, उस Bible का ज्ञान, उसका रहस्य सब पे प्रकट हो, ऐसी आपसे प्रार्थना करता हूँ, यीशु मसीह के नाम से मांगता हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।